नमस्कार दोस्तों, Hello Kitchen चैनल में आपका स्वागत है हम फिर से एक और वीडियो MI Poultry Farm से आपके लिए लेकर आए हैं इस वाली वीडियो में हम जो brooding है वो कैसे करते हैं वो आपको बताएंगे पिछली बार जब आसिफ जी से हम मिले थे MI Poultry Farm पर आये थे उस टाइम पर brooding यहाँ पर नहीं हो रही थी, जो मुर्गिया थी वो अंडा वहाँ पर देना उन्होंने शुरू कर दिया था आसिफ जी से हमने पहले ही बात की थी कि जब भी brooding हो वो हमें बताएं तो हम यहाँ पर brooding की जितनी भी information है वो आसिफ जी से जानकर आपको देंगे सर यह जो यहाँ पर अभी जो बच्चा है brooding के लिए अपने रखा है, यह कितने दिन का बच्चा हो गया है यह बच्चा हमारा लगबग अठरा दिन का हो चुका है यह अठरे दिन का और brooding कितने दिन तक होती है और brooding का एक इसपष्ट अर्थ क्या चीज है इसमें दो तरह की brooding होती है एक तो के सिस्टम होती है जो बच्चा केज में brooding करते हैं और यह पर इप लिटर कर रहे हैं तो हमें जो हमने बच्चे पहले अपना डिप लिटर में पाले थे तो हमें यह इस पर लगा कि नीचे से बैटर ब्रूडिंग में फायदा है नहीं केज सिस्टम से भी बेकार है तो हमारा बच्चा जो पला था उस टाम बहुत बढ़या पला था और हमने 65 दिन में अपना बच्चा अपना केज में डाल दिया था हमने 65 दिन का होती तो सर यह ब्रूडिंग का मतलए कि यहां पर बच्चा जब तक तयार किया जाता जब तक वो अंडा देना शुरूर ना कर दे और आपने पिछली बार 65 दिन के पिछली बार भी डीप लिटर में ही आपने ब्रूडिंग की थी जी हाँ पिछली बार भी हमने जो है नीचे डीप लिटर ब्रूडिंग की थी और 65 दिन में हमने जो अपनी मुर्डिंग ऊपर चड़ा दी थी तो सर हमें यह और बताईए कि ब्रूडिंग हम यहाँ पर कर रहे हैं नीचे जो डबल शेड है उसकी नीचे वाले पोर्शन में करते हैं इसमें में खर्चा क्या आता है चिक्स आपको क्या रेट पड़े कितने में पड़ा और कहां से आप खरी सकते हैं और सबसे अच्छा अच्छे कि कहां का हो सकता है इसमें सबसे बढ़े तो वैंगी का है और क्या रेट पड़ा वैंगी का वैंगी का हमारे पड़ा है ओई फोटी वन का और दूसरी कौन-कौन सी कमपनी सब्सक्राइब हो बिल्कुक गर्मी बरदास नियुकुल लिए पिछले वाले में आपने कुछा ढाला था कि यह ग procent नMi का था है वह ता क्याने का मतलब कि अभी तीन 15日 के करीब में बढ़ चुके हैं इसमें मेन खर्चा बूर किसके चुकिन कि तो मिनीम्म यह लगए लगा लो आप केहलो दिखा देता है लेंके का 112 दिन में भी दिक्खा देता है तो इसका जो करचा मिनिमम्म वही एक सो बीच दिन ठक जो है वही मिनिमम्म 20 से 25 लाग करचा आ जाता है जब तक अगें तक नहीं दी ते Heelah वरता है 20 से 25 तक मतलगी खिलाना कहां से फीड आता है कौन सी कंपनी का फीड ले रहे हैं ये भी बताइए और कितना फीड ये खा जाती है अंदाजन ये जो अनदाजन है के नम मिला गालीजिए पांंच किलो एक बच्च कीलो खा जाता है चार न है और कौनसी कंपनी का फीड ले रहे हैं वहंकी की कही खिलाते हैं पूरे 120 दिन तक तक और उससे फिर्टेक्टाइटे मेन यहां की जो अल्षी क्या होता है जो न परीन होता है i4 1996 बाद में आर्ट ताकि रेट कम पड़े तो उसमें अपना जो बाजरा है या मक्का है वो आप मिलाते हैं ताकि रेट थोड़ा इस टाइम पर फीड महंगा है तो आपको सस्ता पड़े सर ब्रूडिंग में और क्या-क्या चीज़े ध्यान रखनी हैं आपको किस चीज़ पर ज्यादे फोकस देना पड़ता है जैसे अभी आप बता रहे थी कि जिस दिन आंधी आई थी उस दिन कुछ मोर्टेलिटी होई थी मतले कि मर गए थे बच्चे तो वो क्या-क्या चीज़ चीज़े जो आपको मैसोस होई कि यह चीज़े जो और किसान भाई सामने से देख रहे हैं बिल्कुल ध्यान रखें ब्रूडिंग करते टाइम पर और क्या चीफ ध्यान रख सकते हैं इसके अंदर और क्या आपको ऐसा लगता है कि यह चीज बतानी चाहिए और मुझे इसमें आज विसे तो पानी का ध्यान नखना चीए और ब्रूडिंग का सिस्टम मेरे इसाब से इसे खर्साओं में पालना चीए बिल्कुल सरदी में तो बिल्कुल भी पालने नीचीए जो बच्चा इस कं टेंपरेचर बनाओ नब्य पिच्चान में सो तक टेंपरेचर बनना पड़ता है बच्चे में जो मतलब क्वाल्टी देखनों को खर्साओं में मिलते वह सरद्यों में नहीं मिलती तो मतले कि आप इस टाइम पर बच्चा पालें लेयर के लिए पाल रहें वह अंदर से उस जिनोंने सभी जानकारी ब्रूडिंग के बारे में दी तो अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए आप कमेंट में लिख सकते हैं वो हम आपको अधिक जानकारी वहाँ पर दे देंगे ये वाली वीडियो आप हमें ये भी बताइए कि आपको कैसी लगी क्या इंफोर्मेश Jackie-san